हेलो दोस्तों, welcome back to our YouTube channel. तो दोस्तों आज के आज एक और नए वीडियो में आपके साथ। तो दोस्तों आज हम इस वीडियो में आपके लिए लेकर आए हैं एक और previous year paper जो dsssb के एग्जाम के लिए आपकी तैयारी के लिए हम लेकर आए हैं। तो आप देख सकते हैं इसमें 2024 का पेपर है जो फरवरी में एग्जाम हुआ है, ठीक है। तो ये आप लोग इसकी तैयारी कर लीजिए। ये dsssb का नहीं, जो एसएससी जीडी के जो भी एग्जाम हुए हैं 2024 के, उसी का पेपर है, ठीक है। उसी की आंसर की को हम आपके लिए सॉल्यूशन करा रहे हैं, क्योंकि आपका पियोन का पेपर है, ठीक है, dsssb पियोन का, तो उसके लिए ये क्वेश्चन ज़्यादा ठीक रहेंगे, ठीक है, क्योंकि ये 2024 में पूछे गए हैं, वो भी एसएससी जीडी में कई सारी पोस्ट होती हैं उनके लिए, तो आपके लिए तो और इससे सिंपल आएंगे, ठीक है। तो आप देख सकते हैं। तो ये आज इस वीडियो में हम आपके लिए मैथ के क्वेश्चन लेकर आए हैं, तो आप देख सकते हैं। अब इसमें क्या करेंगे बच्चों वो देखना है, ठीक है, किस तरह से सवाल करने होंगे। एक हम मैथ की इसी तरह से प्रैक्टिस कराया करेंगे और एक सिलेबस के अकॉर्डिंग प्रैक्टिस कराएंगे, ठीक है। जैसे किसी भी चैप्टर को ले लेंगे उसकी मैराथन बनाएंगे, एक घंटे दो घंटे की, जो भी 21 22 23 24 3 4 साल के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन होंगे उनको सबको कराएंगे चैप्टर के अकॉर्डिंग, ठीक है। जो भी सिलेबस होगा उसके अकॉर्डिंग, जो तुम्हारा dsssb का सिलेबस है उसके अकॉर्डिंग कराएंगे, ठीक है। इसी तरह से हिंदी की दो वीडियो आया करेंगे, इसी तरह से जीएस की आएंगे, ठीक है। तो अब चलते हैं दोस्तों, अभी इसकी एग्जाम की डेट आई नहीं है, आ जाएगी आपको बता देंगे, ठीक। तो पहला सवाल है, इसमें पहला सवाल एवरेज का दे रखा है, आप लोग देख सकते हैं। अगर आपसे आता है तो आप करके कमेंट में बता सकते हैं। एक क्रिकेट टीम में 7 पुरुषों की आयु कितनी है? 26, 25, 21, 29, चौबीस, अट्ठाईस और 22 है। उनकी औसत आयु कितनी है? पहले तो औसत आयु क्या होती है, औसत क्या होता है? औसत होता है संख्याओं का योग बट्टे संख्या, वह संख्याओं का योग कितना है और कितनी संख्या है उसका हमको डिवाइड करना है। यहाँ पे कितने पुरुष हैं? 7 पुरुष हैं, तो 7 का हमको डिवाइड करना है इन सभी 7 संख्याओं को जोड़ के। तो यहाँ पे कितना है? 26, 25, 21, 29, 24, 28 और 22 को जोड़ना है, ठीक है। तो अब आप लोग देख सकते हैं इसको जोड़ते हैं, जैसे 2 ये हैं और यहाँ पे 8, 8 और 2 10 और 4 14, 14 और 9, 14 और 9, 14 और 9 हो जाएगा यहाँ पे कितना? 23, 23 और 1 24, 24 और 5 कितना हुआ? 29, 29 और 6 35 की 5, हासिल कितना हुआ यहाँ पे? 3, ठीक है। अब यहाँ पे इधर जोड़ सकते हैं आप लोग, 2 और 2 4 और 2 6 और 2 8, 2 10, 2 12 और 2 14, 14 और 3 17, 17 मतलब 175 बट्टे कितने पुरुष हैं? 7 हैं, तो 7 से इसको डिवाइड कर देंगे और ये हमारा क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा। तो 7 दूनी 14, सात, सात दूनी चौदह, कितना बचा यहाँ पे? 3 बचा, 7 5 35, तो ये हो गया 25 इस क्वेश्चन का राइट आंसर है, ठीक है। इसका कलर चेंज कर लेते हैं, 25 इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अब चलते हैं बच्चों अगले प्रश्न की तरफ और देखते हैं अगला प्रश्न, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 2। अब क्वेश्चन नंबर 2 देख सकते हैं यहाँ पे।
एक कुर्सी एक कुर्सी का अंकित मूल्य दो हज़ार रुपये है, ठीक है। एक कुर्सी का अंकित मूल्य कितना है, दो हज़ार रुपये है। बीस परसेंट और एक्स परसेंट की दो क्रमिक छूटें देने के बाद वह कुर्सी चौदह सौ रुपये में बेची जाती है। एक्स का मान ज्ञात कीजिए। इस तरह का बच्चों हमने सवाल आपको कराया था किसमें, जो dsssb की प्रैक्टिस कराई है उसमें, ठीक है। तो अब इसी तरह का सवाल ये है, सिर्फ संख्या चेंज है। तो इसको कैसे करते हैं, पहले तो मैंने एक फॉर्मूला उसमें बताया था। अब वो क्या था, वो था मार्केटिंग प्राइस। तो मार्केटिंग प्राइस यहाँ पे कितनी है बच्चों, अंकित मूल्य से बोलते हैं मार्केटिंग प्राइस। तो मार्केटिंग प्राइस यहाँ पे कितनी है, दो हज़ार गुणा, अब बीस परसेंट का बट्टा है, बट्टा का मतलब बीस परसेंट डिस्काउंट, तो कितना हो जाएगा अस्सी बट्टा सौ। तो यहाँ पे अस्सी बट्टा सौ, मतलब कहने का ये है कि सौ में से हम बट्टे को घटाते हैं, तो बीस परसेंट तो सौ में से हमने बीस को घटा दिया तो अस्सी बचा। इसी तरह हमको निकालना है तो सौ माइनस के एक्स कर देंगे, ठीक है, और बट्टे सौ बराबर यहाँ पे कितना हो जाएगा आपका चौदह सौ रुपये, या तो एस सेलिंग प्राइस दे रखा हो, you cost price दे रखी हो, जो भी हो वो यहाँ पे रखेंगे, ठीक है। यहाँ से हम काट पीट कर लेते हैं, यहाँ से देखो एक दो तीन चार जीरो, एक दो तीन चार जीरो ये काट चुके हैं, ठीक है। तो अब देख सकते हैं, और यहाँ से दो से चौदह कटे कितनी बार, सात बार, दो जीरो लगा दीजिए यहाँ पे, ठीक है। अब इसको सॉल्यूशन कर सकते हैं, तो यहाँ पे कितना बचा, सौ माइनस एक्स, सौ माइनस एक्स बराबर हो जाएगा आपका कितना, सात सौ बट्टा सात सौ बट्टा कितना हो जाएगा यहाँ पे, ये आठ आ जाएगा नीचे, ठीक है। तो आठ हो जाएगा, आठ से इसको हम काट लेंगे, ठीक है। आठ से इसको काट लेंगे तो कितना आ जाएगा यहाँ से आठ, या फिर ऐसे कर सकते हैं इसको सात गुणा सौ बट्टा आठ, ठीक है। आठ को चार से चार दूनी आठ, इसको पच्चीस बार, पच्चीस सत्ते कितना हो जाएगा यहाँ पे एक सौ पिचहत्तर, ये आ जाएगा आपका एक सौ पिचहत्तर बट्टा दो, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपका सिंपल पड़ गया अब एक सौ, अब ये हो जाएगा तुम्हारा कितना हो जाएगा सतासी पॉइंट पाँच, कितना हो जाएगा सतासी पॉइंट पाँच। अब ये निकला है किसका, सौ माइनस एक्स का। अब सौ में से सतासी पॉइंट पाँच घटाएंगे तो ये कितना बचेगा आपका, तो ये बच जाएगा आपका कितना, थोड़ा सा ऊपर करना होगा भाई, तो ये बचेगा आपका सतासी पॉइंट पाँच घटाएंगे सौ में से तो यहाँ पे आ जाएगा तुम्हारा बारह पॉइंट पाँच, आप लोग घटा लेना बारह पॉइंट पाँच, ये हो जाएगा इसका सही आंसर, ऑप्शन नंबर एक इसका राइट आंसर है, ठीक है। अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ और देखते हैं क्वेश्चन नंबर तीन। और क्वेश्चन नंबर तीन क्या है बच्चों, आप लोग इसको देख सकते हैं प्रश्न नंबर तीन को, ठीक है। तो यहाँ पे बोला गया है, थोड़ा जूम करते हैं इसको ना, अब ठीक, अब इसको बोलिए, ए और बी दोनों पाँच हज़ार रुपये प्रति घड़ी की दर से अपनी घड़ियाँ बेचते हैं। ए पच्चीस परसेंट का लाभ अर्जित करता है जबकि बी को दस परसेंट की हानि होती है। ए और बी के क्रय मूल्य का अनुपात है, मतलब इनका अनुपात पूछा गया है क्रय मूल्य का। और यहाँ पे क्या है, ए और बी पाँच हज़ार रुपये प्रति घड़ी की दर से बेचते हैं, मतलब बेचते हैं, और जब बेचते हैं तो बेचने से हम क्रय मूल्य निकालते हैं तो उसका क्या करते हैं, जो भी पर लाभ हो या हानि हो उसका उल्टा कर देते हैं, ठीक है। तो पहले तो हम निकाल लेते हैं किसका, ए का। ए का क्या निकाल रहे हैं, क्रय मूल्य, ठीक है। ए का क्या निकाल लेते हैं यहाँ पे, क्रय मूल्य। तो गुणा में लगाओ, बराबर लगा लो यहाँ पे, ठीक है। ए का निकाल रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे कितना है, बेचने कित-, बेचे कितने पे, ए और बी दोनों ही पाँच हज़ार रुपये पे गुणा। यहाँ पे ए को कितने का लाभ हुआ है, पच्चीस परसेंट का लाभ हुआ है ए को, ठीक है। तो पच्चीस परसेंट का लाभ का मतलब क्या होता है, एक सौ पच्चीस बट्टा सौ। तो ये विक्रय मूल्य है, ये पाँच हज़ार क्या है, ये सेलिंग प्राइस है। तो इसको क्या करेंगे हम, कॉस्ट प्राइस में बदलना है, मतलब क्रय मूल्य में बदलना, तो उल्टा करना पड़ेगा। तो सौ बट्टा कितने कर देंगे, एक सौ पच्चीस कर देंगे। सौ बट्टा एक सौ पच्चीस, पच्चीस पंजा एक सौ पच्चीस, पच्चीस चौका सौ, पाँच से इसको काट लेंगे, यहाँ पे आ जाएगा चार हज़ार, ठीक है। इसी तरह हम बी का निकाल लेंगे, तो बी बराबर पाँच हज़ार। अब बी पे क्या है, प्रॉफिट है या लॉस है, यहाँ देख सकते हैं बी को दस परसेंट की हानि, हानि का मतलब लॉस हो रहा है। तो यहाँ पे क्या करेंगे, अब उल्टा करना है, क्योंकि ये क्या है, सेलिंग प्राइस है। तो सौ बट्टा कितना कर देंगे, नब्बे, ठीक है। जीरो से जीरो काट देंगे, यहाँ पे कितना हो जाएगा, पचास हज़ार बट्टा नौ, कितना हो जाएगा, पचास हज़ार बट्टा नौ। अब इन दोनों को अनुपात में रख लेंगे, ए अनुपात बी, ए अनुपात बी, ए का अनुपात कितना भाई, चार हज़ार है, ठीक है, और अनुपात बी का कितना है, पाँच हज़ार, पचास हज़ार बट्टा नौ, ठीक है। नौ को इधर चार की तरफ कर देंगे गुणा, तो नौ छः का कितना हो जाएगा यहाँ पे छत्तीस, ठीक है। तीन जीरो से तीन जीरो काट लीजिए, ठीक है, नौ छः का छत्तीस, यहाँ आ जाएगा आपका छत्तीस अनुपात पचास। तो छत्तीस को काटेंगे दो से तो अठारह अनुपात पच्चीस, ठीक है, अठारह अनुपात पच्चीस इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन तीन, ठीक है। तो ये था इसका सही आंसर। इस तरह के सवाल पूछे जा रहे हैं दो हज़ार चौबीस में, ठीक है। ये टीसीएस करा रही है एग्जाम को, ज़्यादातर टीसीएस ही कराती है, आपका भी टीसीएस ही कराएगी, ठीक है। तो आप लोग, इसलिए मैं बोल रहा हूँ, आप लोग दो तीन साल के जो भी previous year paper हैं वो आप लोग कर लीजिए, ठीक है। अब आप अब देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है बच्चों, देख सकते हैं ये आ चुका स्क्रीन पे। ये है, दो रेलगाड़ियां समान चाल से विपरीत दिशा में चल रही हैं। यदि प्रत्येक रेलगाड़ी की लंबाई तीन सौ बीस मीटर है और वे अठारह सेकंड में एक दूसरे को पार करती हैं तो प्रत्येक रेलगाड़ी की चाल ज्ञात कीजिए। मतलब यहाँ पे क्या करना है बच्चों, रेलगाड़ी की चाल ज्ञात करनी है, ठीक है, रेलगाड़ी की चाल ज्ञात करनी है। तो देख सकते हैं दो रेलगाड़ियाँ समान चाल से चल रही हैं, ठीक है।
कैसी चाल से? समान चाल से। तो समान चाल से चल रही हैं तो रेलगाड़ी की लंबाई कितनी है? 320 मीटर, ठीक है। दो रेलगाड़ियाँ समान चाल से, प्रत्येक रेलगाड़ी की लंबाई मतलब प्रत्येक एक की कितनी है? 320, तो दो की कितनी हो जाएगी भाई? 320 प्लस 320, ठीक है, 320 प्लस 320 बट्टे। अब यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग 18 सेकंड में एक दूसरे को पार कर देती हैं विपरीत दिशा में, विपरीत दिशा में चलती हैं तो दोनों रेलगाड़ी की लंबाई क्या हो जाती है? चाल क्या हो जाती है उनकी? जुड़ जाती है, ठीक है। चाल क्या होगी? जुड़ जाएगी। तो चाल हमने मानी है, पहली रेलगाड़ी की चाल मान लेते हैं एक्स, और ये क्या है? समान रेलगाड़ी की चाल से, तो दोनों की कितनी मान ले रहे हैं? एक्स मान ले रहे हैं, ठीक है। जैसे यहाँ पे एक इधर से आ रही है एक्स किलोमीटर पर हावर से, और एक इधर से आ रही है एक्स किलोमीटर पर हावर से, ठीक है। और ये इन दोनों के बीच की दूरी कितनी है? दूरी हमको क्या करनी है भाई? दूरी ये दे रखी है ट्रेन की लंबाई कितनी दे रखी है? 320 मीटर दे रखी है इनकी, ठीक है, बीस, एक सौ बीस, तीन सौ बीस मीटर दे रखी है, और इनका समय कितना है? 18 सेकंड है। तो आपको पता है चाल बराबर फॉर्मूला क्या होता है? दूरी बट्टा समय, ठीक है। तो यहाँ देख सकते हैं, या फिर समय बराबर क्या हो जाएगा? समय बराबर हो जाएगा दूरी बट्टा चाल। तो दूरी ये आ चुकी है, चाल ये आ चुकी है एक्स और एक्स, और समय 18 सेकंड ये आ चुका है। 320 और 320 कितना हो जाएगा आपका? 640, 640 बट्टा टू एक्स बराबर कितना हो जाएगा? 18, ठीक है। इसको सिंप्लीफाई कर लेते हैं, ठीक है। तो इसको सॉल्यूशन करेंगे तो बच्चों कितना निकल आएगा, सॉल्यूशन करके आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे, ठीक है। तो ये आपको निकालना किसमें है, ये दे रखा था आपका मीटर में और ये सेकंड में दे रखा है, ठीक है। हमने जो चाल मानी है बच्चों किलोमीटर पर हावर्स में नहीं मानी है वो, ठीक है, वो किसमें मानी है? मीटर पर सेकंड में, नहीं फिर चेंज करनी पड़ेगी, वो मीटर पर सेकंड मानी है, ठीक है। तो अब इसको सॉल्यूशन कर लेते हैं और एक्स का मान निकालना है, तो यहाँ पे देख सकते हैं एक्स बराबर कितना आ जाएगा, यहाँ पे कितना छः सौ चालीस, छः सौ चालीस बट्टा ये हो जाएगा आपका कितना अठारह गुणा दो, अठारह गुणा दो गुणा ये निकलेगा आपका किसमें, मीटर पर सेकंड में, पर हमको निकालना किसमें, किलोमीटर पर हावर्स में। तो किलोमीटर पर हावर्स में क्या करते हैं, अठारह बट्टा पाँच का गुणा कर देते हैं, अठारह से अठारह काट देंगे, पाँच दूना दस, दस से एक जीरो कट जाएगा, ये आएगा आपका एक्स बराबर चौंसठ, चौंसठ क्या हो जाएगा किलोमीटर पर हावर्स, चौंसठ किलोमीटर पर हावर्स इसका राइट आंसर है, ठीक है, ऑप्शन नंबर तीन, ऑप्शन तीन इसका राइट आंसर है, ठीक है। अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ और देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न आप लोग देख सकते हैं, ये आ चुका है स्क्रीन पे, अनुपात समान अनुपात का प्रश्न है, ठीक है। बहत्तर सौ रुपये को पी कॉमा क्यू और आर के बीच में क्रमशः एक बट्टा दो अनुपात चार अनुपात तीन बट्टा दो के अनुपात में बांटा जाता है, तो आर का हिस्सा कितना है। आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे एक बट्टा दो अनुपात चार अनुपात तीन बट्टा दो, तो देख सकते हैं इनमें तीनों में जो नीचे संख्या है वो कितनी है, दो है, तो इनका लासा कितना हो जाएगा, दो हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे हम एक मान सकते हैं तो दो का यहाँ पे गुणा कर देंगे, तो पी क्यू आर का जो रेशियो बनेगा वो कितना बनेगा वो आप लोग देख सकते हैं, कितना बनेगा, यहाँ पे तो एक होगा, यहाँ पे दो चौका आठ हो जाएगा, ठीक है, ये आठ हो जाएगा अनुपात, और यहाँ पे कितना रहेगा तीन। पी का कितना आ गया एक, क्यू का आठ आ गया, आर का कितना आ गया तीन। यहाँ देख सकते हैं पी क्यू आर के बीच कितने रुपए हैं, बहत्तर सौ रुपये। तो आठ और तीन कितना हो गया ग्यारह और एक बारह, मतलब बारह रेशियो का मान कितना दे रखा है बच्चों, बहत्तर सौ रुपये। ठीक है, इस तरह के सवाल पूछे जाते हैं भाई, ध्यान रखना। बारह छिंग बहत्तर, एक रेशियो का मान आ गया आपका कितना, छः सौ रुपये। ठीक है, हमको निकालना क्या है, आर का हिस्सा। आर का देख सकते हैं यहाँ पे कितना है, तीन है, तो तीन का गुणा कर देंगे तो तीन छिंग का अठारह सौ रुपये। ये हो जाएगा आपका राइट आंसर ऑप्शन नंबर तीन इस क्वेश्चन का सही जवाब है। ठीक है, अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ और देखते हैं बच्चों अगला प्रश्न। ये प्रश्न देख सकते हैं आप लोग। अब इसको कैसे करना है, एम अनुपात एन का मान दे रखा है नौ अनुपात छः, एम का मान है कितना नौ, एन का मान कितना है छः, तो यहाँ पे लगा दीजिए, यहाँ पे लगा दीजिए नौ और प्लस एन की जगह पर लगा दीजिए छः अनुपात, यहाँ पे लगा दीजिए नौ और एन की जगह पर लगा दीजिए छः। ठीक है, तो ये लगा दीजिए नौ और छः कितना हुआ पंद्रह, अनुपात नौ में से छः घटा दीजिए कितना बचा तीन, तीन से पंद्रह काट लेंगे तो पाँच अनुपात एक। इस क्वेश्चन का क्या हो जाएगा बच्चों, राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार। ऑप्शन चार इस क्वेश्चन का सही जवाब है। ठीक है, अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ और चलते हैं देखते हैं अगला प्रश्न। ठीक है, यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं ये सात प्लस तैंतीस गुणा चवालीस डिवाइड बाई दो गुणा पाँच गुणा पाँच, ठीक है, का मान ज्ञात कीजिए। तो इसका निकालना है, तो यहाँ पे क्या है कि पहले कोष्टक को सॉल्यूशन करना है। ठीक है, तैंतीस और सात कितना हो जाएगा, चालीस हो जाएगा। ठीक है, गुणा चवालीस में दो का भाग लगा देंगे कितना हो जाएगा, बाईस हो जाएगा, गुणा पाँच का गुणा पाँच में करेंगे तो कितना हो जाएगा बच्चों, पच्चीस हो जाएगा। ठीक है, अब पच्चीस का गुणा चार में कर देते हैं तो पच्चीस चौका सौ, सौ ये आ गई, एक चालीस पे जीरो तो तीन हो गए। ठीक है, ये बाईस, बाईस गुणा एक में कर देंगे तो कितना आ जाएगा, बाईस हज़ार हो जाएगा। बाईस हज़ार इस क्वेश्चन का क्या है, राइट आंसर है ऑप्शन नंबर दो इस क्वेश्चन का सही जवाब है। ठीक है, अब बढ़ते हैं बच्चों अगले प्रश्न की तरफ और देखते हैं अगला प्रश्न, इसमें क्या निकालना है वो आप लोग देख सकते हैं। इसमें क्या निकालना है बच्चों, यदि एक आयत की लंबाई में चौदह पॉइंट अट्ठाईस, चौदह पॉइंट टू आठ प्रतिशत की वृद्धि कर दी जाए तो चौदह पॉइंट टू आठ, इसका मतलब क्या निकलेगा, इसका फ्रैक्शन वैल्यू निकालेंगे आप तो कितनी निकलेगी भाई, इसकी फ्रैक्शन वैल्यू होती है एक बट्टा सात। ठीक है, इसकी फ्रैक्शन वैल्यू कितनी होती है बच्चों, एक बट्टा सात होती है। ठीक है, अब यहाँ पे वृद्धि की जा रही है तो ये एक क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, तो सात से क्या हो जाएगी, आठ हो जाएगी। और इसका रेसी मतलब प्रोपोर्शनल क्या होगा, चौड़ाई होगी, तो चौड़ाई कितनी हो जाएगी, आठ से सात हो जाएगी। अब आठ से सात, आठ से सात हो रही है, कितनी कितनी कम हो रही है, ये कितनी कम है, एक कम हो रही है, कितने पे, आठ पे, गुणा करेंगे कितने का, सौ का। ठीक है, तो क्षेत्रफल में क्या निकालना हमको, घटाई जा सकती है, ठीक है। तो देख सकते हैं आप लोग यहाँ पे क्या निकलेगा कि यहाँ से आप लोग सॉल्यूशन कर लीजिए, ठीक है। अब सॉल्यूशन करेंगे तो कितना निकलेगा, चार दूनी आठ, पच्चीस चौका सौ, पच्चीस बट्टा दो, पच्चीस बट्टा दो कितना होता है बच्चों, बारह दूनी चौबीस, मतलब बारह पॉइंट पाँच परसेंट इसका राइट आंसर है, बारह पॉइंट पाँच, ठीक है। अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ और देखते हैं अगला प्रश्न, क्वेश्चन नंबर नौ। अब क्वेश्चन नंबर नौ आप लोग देख सकते हैं, इसको कैसे सॉल्यूशन करना है वो देखते हैं, ठीक है। सिंपल क्वेश्चन है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। इसमें क्या करना है भाई, किसी वस्तु का विक्रय मूल्य कितना है, इक्यावन सौ पिचहत्तर रुपये है। किसी वस्तु का विक्रय मूल्य कितना है, इक्यावन सौ पिचहत्तर रुपये है और उस पर पच्चीस प्रतिशत की छूट दी गई है। वस्तु का अंकित मूल्य कितना है, अंकित मूल्य निकालना मतलब मार्केटिंग प्राइस निकालनी है, ठीक है। अब मार्केटिंग प्राइस निकालनी है बच्चों, तो यहाँ पे देख सकते हैं ये क्या दे रखा है, सेलिंग प्राइस दे रखा है, ठीक है। सेलिंग प्राइस पर क्या है, पच्चीस परसेंट की छूट दे रखी है। पच्चीस परसेंट की छूट का मतलब क्या है, पच्चीस परसेंट का फ्रैक्शन वैल्यू कितना होता है, एक बट्टा चार होता है। अब एक घटा देंगे यहाँ से तो कितना आ जाएगा, यहाँ पे तीन बट्टा चार आ जाएगा। कितना आ जाएगा, तीन बट्टा चार आ जाएगा। अब यहाँ पे विक्रय मूल्य कितना है आपका, इक्यावन सौ पिचहत्तर। मैंने अभी बात की थी आपसे कि उल्टा कर देंगे इसको, ठीक है। तो यहाँ पे पच्चीस परसेंट की फ्रैक्शन वैल्यू कितनी होगी आपकी, पच्चीस परसेंट की फ्रैक्शन वैल्यू होगी एक बट्टा चार, और छूट दी जा रही है तो कितनी हो जाएगी, तीन बट्टा चार। तो इसको उल्टा कर देंगे तो ये कितना हो जाएगी, चार बट्टा तीन, ठीक है। कितनी हो जाएगी, चार बट्टा तीन, क्योंकि हमको मार्केटिंग प्राइस निकालना है, अंकित मूल्य निकालना है तो उल्टा कर देते हैं, ठीक है। तीन से इसको काट देंगे, ठीक है, तीन एकन तीन, ठीक है। अब यहाँ पे कितना बचा, यहाँ पे बचा दो, तीन सात इक्कीस, तीन दूना छः, ठीक है, तीन पाँच पंद्रह। अब इसमें गुणा कर देंगे चार का, पाँच चौका बीस का जीरो हासिल दो, पाँच दूनी दस, वो सॉरी चार दूनी आठ, नौ दस हासिल एक, सात चौका अट्ठाईस और एक उनतीस, चार एकन चार पाँच छः, मतलब उनहत्तर सौ रुपये, छः हज़ार नौ सौ रुपये इस क्वेश्चन का सही जवाब है। ये है आपका छः हज़ार नौ सौ रुपये मार्केटिंग प्राइस अंकित मूल्य। इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर दो सही जवाब है, ठीक है। अब बढ़ते हैं और देखते हैं अगले प्रश्न को। अगला प्रश्न है बच्चों, देख सकते हैं आप लोग क्वेश्चन नंबर दस ये दे रखा है, किसी धनराशि पर चालीस वर्षों तक प्राप्त साधारण ब्याज, उसी धनराशि का दो बट्टे पाँच वार्षिक ब्याज की दर कितनी है। तो दर निकालना हो तो दर कैसे निकालते हैं वो आप लोगों को मालूम है। ये क्या है मूल, ये क्या है साधारण ब्याज, साधारण ब्याज यहाँ पे ऊपर वाला है और धनराशि का धनराशि कौन सा नीचे वाला है। अगर दो बट्टे पाँच यहाँ पे है तो पाँच क्या है यहाँ पे, पाँच है आपकी धनराशि और दो क्या है, दो है ब्याज। तो गुणा कर दें कितने का, सौ का, बट्टे कितने वर्षों में, चालीस वर्षों में, ठीक है। तो यहाँ से दो पाँच से काटेंगे सौ को बीस बार, बीस दूनी चालीस, तो ऊपर भी चालीस और नीचे भी चालीस, तो चालीस बट्टा चालीस कट जाएगा, एक हो जाएगा, और ये एक परसेंट क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार इस क्वेश्चन का सही जवाब है, ठीक है। तो तो आप लोग ये बता सकते हैं, आप लोग कमेंट में कमेंट करके कि ये वाली वीडियो कैसी बनी। हम आपके लिए दस दस सवाल करके एक दो वीडियो बनाते हैं एक सेट की, ठीक है। इसलिए ये वीडियो इतनी ही है आज के लिए, क्योंकि फिर वीडियो ज़्यादा लंबी हो जाती है और बनाने में थोड़ी सी प्रॉब्लम भी होती है, ठीक है। तो आप लोग देख सकते हैं इसको और आप लोग कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता सकते हैं कि आपको वीडियो कैसी लगी, ठीक है। और मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में।